Which of the following compounds would give the following set of qualitative analysis? Okay, इनमें से कहा है कि Fehling test Positive कौन देगा और दूसरा है कि sodium fusion extract upon treatment with sodium nitroprusside gives a blood red colour but not. ये देखिए सिंपल है, बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है। सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि इन चारों में से Fehling test Positive कौन देगा, ठीक है। और दूसरा है कि इनमें से कि जो सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड है ब्लड रेड कलर किसके साथ नहीं देगा, ठीक है। सबसे पहले Fehling test का देखते हैं। Now guys इसमें देखिए Fehling test की मैंने ऊपर वीडियो बनाई हुई है, अगर आप देखना है तो उसको अच्छी तरह समझना है। लेकिन देखिए जो Fehling test में जो ये जो कंपाउंड्स हैं वे Positive टेस्ट देते हैं, यानी एल्डिहाइड हो गया, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, हेमी एसिटल वगैरह वगैरह। और जो Positive टेस्ट नहीं देते, यानी जो बेसिकली Fehling test नहीं देंगे, कीटोन्स हो गया, एरोमेटिक एल्डिहाइड्स हो गए, राइट, एरोमेटिक कीटोन्स हो गए वगैरह वगैरह। तो इस बात को देखिए, एरोमेटिक एल्डिहाइड्स है, दे डज नॉट गिव आपका Fehling test. तो इसमें अगर आप देखोगे कि तो क्या ये एरोमेटिक हैं? ओके, सो पहला देखते हैं कि इसमें से जो Fehling test है वो Positive कौन देगा। जैसे मैंने आपको बताया कि जो एरोमेटिक एल्डिहाइड्स हैं वे Fehling test Positive नहीं देते, does not give. Aromatic aldehydes क्या है, जिसमें किसी एरोमेटिक रिंग पे कोई भी हो सकता है, डायरेक्ट सी एच ओ जुड़ा हो, राइट ना। अगर अब इसमें देखोगे तो ये रिंग जो है वो एरोमेटिक है, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, सब में सी एच ओ डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, इसी में ही नहीं जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब this is not an aromatic aldehyde. ये सब है। तो ये तो आपका जो आंसर है वो यहीं पे ही हो गया था, आपको इसकी भी जरूरत नहीं थी, ऑप्शन नंबर फोर यहीं पे आपका सही हो जाता। समझ में आपको कैसे? अगर आप इसको आप देखो सब में एक ही हो जाएगा। देखिए नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर है, ठीक है। अब इसको देखिए, इस नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर है। आपको अगेन मैंने गाइज जीओसी की वन शॉट वीडियो है उसमें समझाया हुआ है ये सी एच ओ कैसे एरोमेटिक है। देखिए वन, इसमें क्या होगा, साइक्लिक कंजुगेशन देखते हैं, हकल्स रूल देखते हैं, राइट, तो प्लेनर स्ट्रक्चर होना चाहिए। अब प्लेनर स्ट्रक्चर तो है क्योंकि one two three four five member ring है। अब फाइव मेंबर रिंग में अगर आप इसको देखिए ऐसे बनाता हूँ मैं, एक का एक्सप्लेन करता हूँ, बस एन के बजाय एस को ऐसे रिप्लेस कर लेना, कुछ ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो ये एक हो गया एन, फिर दूसरा ये हो गया, तो ये एन इस तरह बन गया, one one two three four and five ऐसे बना देता हूँ, ये हो गया सी एच, एक तरह से प्लेनर स्ट्रक्चर है, ठीक है। एक इसको यहाँ जोड़ दिया और एक ये, ये। अब एक इसको ऐसे देखिए कि जो ये है, ये तो ऑन द प्लेन है, मतलब perpendicular to the plane of this ring, right, समझना आपको। यानी जो ये डबल बॉन्ड है वो क्या है एक्चुअली में, ये वो है, समझ में मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि अगर जब भी आपको देखना हो तो ये जो लॉब्स हैं वो शुरू से लेके एंड तक कंटिन्यूस होने चाहिए। अब इस नाइट्रोजन में देखिए, ये नाइट्रोजन में जो ये लोन पेयर है ये इस प्लेन में नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर जो ये ये वाला जो एन और इसके बीच में बॉन्ड है वो ये ऐसे है, perpendicular to the plane, right. जो ये नाइट्रोजन है वो इन द प्लेन ऑफ इसके प्लेन पे है। आई होप गाइज आपको विजुलाइज हो पा रहा होगा। तो ये वाला जो है वो परपेंडिकुलर्स हैं जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, समझ में आपको। तो इस वजह और four n pi plus two electrons हो गए, one two three four five, right. ऐसे देखिए वन टू, सॉरी ये दो थे ना, one two three four five six, तो यानी वन हो गया तो four plus two six electron, यानी हकल्स रूल फॉलो कर रहा है। ऐसे एन के बजाय एस कर दो यहाँ पर तो सेम ही बात हो जाएगी, बस एस का थोड़ा साइज बड़ा है, ठीक है। तो इसलिए ये एरोमेटिक हो गई, पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। इस वजह से आपका डायरेक्ट यहाँ आ गया था। दूसरा ये है, देखिए सिंपल एक आप उसूल समझ लीजिए कि जो सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड है वो ब्लड रेड उन जब देगा उसमें देगा जब आपके जो कंपाउंड है दोनों, मतलब उस कंपाउंड में एस एंड एन, सल्फर और नाइट्रोजन दोनों प्रेजेंट होते हैं। उसी केस में ये आपका जो सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड है ब्लड रेड कलर देता है, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो इसमें एस और एन नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें था, लेकिन ये एरोमेटिक बेंजल एल्डिहाइड होने की वजह से ये नहीं हो पाया। इसका मतलब दोनों ये वाला हो गया। आई होप आपको गाइज ये जो क्वेश्चन है वो समझ में आया होगा, राइट। सो इसमें जो ऑप्शन नंबर फोर है आपका करेक्ट आंसर है।